हेलो गाईज, वेलकम तू माई नियो व्लोग, कैसे हैं आप लोग, I hope आप सब अच्छे होंगे, तो आज व्लोग के स्टार्टिंग कर रही हूं, मैं सुबा के आठ बज रहे हैं, और वेसरता मैं सुबा जल्दी उठ गई थी, तो मैंने कपड़े वगरा सब दो दी हैं, चा मैं बने रहेगा, सबसे पहले मैं लोगी एक कटोरी सूजी, और इसे कटोरी से मेजरमेंट करके डालोंगी, और एक कटोरी मैं लोगी बेसन, इसे भी मैं उतना ही डालोंगी जितना मैंने सूजी डाला था, एक कटोरी, फिर मैं डालोंगी नमक, थोड़ा सा, और फिर डाल जीरा और पानी डाले मैं इससे पूरा मिक्स कर दूँगे निक्स करने के बाद मैं इसे ढग दूँगी फिफ्टीन मिनट के लिए और अब मैं बीट्रूट को यानि चुकुंदर को ना चीलूंगी और इसे शोब दूब के रग दूँगी और उसके बाद मैं गाजर भी लूँगी उसे भी पहले छिलूँगी और फिर धूँगी और इनको मिक्स करके मैं एक चौपर में डाल दूँगी उसे छोटे छोटे पीस करके और इसमें मैं और एट करूंगी अद्रक और थोड़ी सी मटर एट करूंगी और इसके बाद मैं थोड़ा प्यास डालूंगी आप चाए तो और भी वेज़ेटेबल्स मैं एट कर सकते हैं और उसके बाद मैं इसे चॉप कर दोंगे अब मैं नॉन स्टिकी तवा लूँगी और उसमें एक टेबल स्पून तेल डालूँगी और उसे थोड़ा गरम होने दूँगी उसके बाद जो मैंने मिक्स्चर बनाया था पेशन और सूजी का उसे डाल दूँगी और उसके उपर से मैं एड करूँगी जो मैंने वेजिटे से डाल दूँगी और फिर मैं 2 मिनटी लेस एक राखत दूँगी उसके बाद मैं से ओपन करूँगी तो मैं इसे पलट दूँगी 2 मिनटी फिर मैं 2022 पकने के लिए रखत दूंगी और इसी के साथ मेरा बेशन का चिला जो है यह रेडी हो गिया है और उसके बाद मैं दूसरा method करूंगी इसमें मैं जो मैंने घूल बनाया था बेशन और सूजी का उसमें मैं एट कर दूंगी जो मैंने मैं दोनों ऐसे कौन सा method easy और अच्छा लगा तो आप देख सकते हैं मेरा बिट पास्ट हो गया है रेडी मैंने बनाया थे बिट बूट के चिले तो चलिए फिर खाना स्टार्ट करते हैं I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉक के साथ बब बाई